आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ सुरन का चोखा या भरता। इसको ओल भी बोलते हैं और jimikand बोलते हैं और सुरन भी बोलते हैं। तो ये एक ख़ास मान्यता है यूपी बिहार में, उत्तर भारत में कि दिवाली के दिन ये की आप सब्जी बना के खाएं या भरता बना के खाएं तो ज़रूर खाया जाता है। दिवाली के दिन कहते हैं कि इसको बना के अपने पूरे परिवार को इसको खिलाएं तो बहुत शगुन अच्छा माना जाता है। तो इसकी सब्ज़ी मैं आपको बनाने की मैं भरता बनाना बताऊंगी। सब्ज़ी की रेसिपी मैंने पहले डाली है, अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो आप देख सकते हैं। आप चाहे तो सब्ज़ी बनाएं, चाहे इसका भरता बनाएं, चोखा बनाएं, जो बनाना चाहें वो बना सकते हैं। तो सबसे पहले इसमें मिट्टी बहुत ज़्यादा होती है तो हमें इसे अच्छे से क्लीन करना होता है और इसका छिलका उतार के अच्छे से आपको इसको करना पड़ता है। उसके बाद इसको कुकर में डाल के आप नमक और थोड़ा सा नींबू डाल के इसको एक सीटी लगा लें आप। उसके बाद आप इसको निकाल लीजिए और अगर आप सब्ज़ी बनाना चाहते हैं तो इसको फ्राई कर लीजिए, नहीं तो उसको एक बाउल में ले लीजिए। देखिए इस तरह का ये उबल जाना चाहिए। बहुत ज़्यादा इसको सीटी नहीं लगाना है क्योंकि ये बहुत जल्दी ही पक जाता है। उसके बाद इसमें डालने के लिए हम लहसुन लेंगे और हरी मिर्च और हरा धनिया, और ये हम ले रहे हैं मिर्च का अचार जो कि यूपी का फेमस है। इसकी रेसिपी है मेरे चैनल पे, अगर आपको देखना हो तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। यहाँ हम मस्टर्ड ऑयल लेंगे, सरसों का तेल में ही ये बनाया जाता है जिससे कि ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। उसके बाद यहाँ पे हम इसको मसल लेंगे। तो यहाँ पे एक मैशर हम लेंगे, या आप चाहें तो स्पून की हेल्प से, चाहे हाथों की हेल्प से, जैसे आप चाहें इसको मैश कर ले, क्योंकि हम इसका बना रहे हैं भरता। और अगर आप इसकी सब्ज़ी बनाना चाहें तो आप बस इसको फ्राई कर लीजिए और उसके बाद आप अपने पसंद के अनुसार इसकी सब्ज़ी बना लीजिए। तो यहाँ पे देखिए एकदम ईजिली मैश हो गया है क्योंकि ये अच्छे से बहुत जल्दी गल जाता है। और इसका कोफ्ता भी बनता है। अगर आप बोलेंगे तो मैं इसका कोफ्ते की रेसिपी भी आपके साथ शेयर कर दूंगी, आप कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और इसका कोफ्ता बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है, अगर आप एक बार बनाएंगे तो खाते रह जाएंगे। तो ये देखिए पूरे अच्छे से मैश हो गया। अब इसके अंदर हम जो कट करके रखे हैं वो सारी चीज़ें एक एक करके ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने हरी मिर्च डाल दी है और यहाँ पे मैंने कटे हुए लहसुन डाल दिए हैं। उसके बाद इसके अंदर कटे हुए कुछ धनिया और मसाला डाल देंगे। ये जो मिर्च का मसाला हमने लिया है ये अपने पसंद के अनुसार आप डाल सकते हैं। अगर आपके पास नहीं है तो यहाँ पे आप अमचूर पाउडर का यूज़ कर सकते हैं या आप नींबू डाल सकते हैं, क्योंकि जो सुरन होता है वो थोड़ा सा गले में लगता है, जब आप खाते हैं तो आपके गले में लगता है, तो उसके लिए इसमें खटाई का चीज़ डालना ज़रूरी होता है। अब स्वाद के अनुसार आप नमक डाल दीजिए।
उसके बाद आप इसमें सरसों का तेल डाल दीजिए। यहाँ पे मैंने थोड़ा धनिया डाल दिया है। अब मैं सरसों का तेल डाल दूँगी, क्योंकि ये सरसों के तेल से ही इसमें अच्छा सा स्वाद आता है और बहुत ज़्यादा खाने में टेस्टी लगता है। अगर आप चाहें तो इसके अंदर नींबू भी आप डाल सकते हैं। अगर आपने उबालते समय नहीं डाला है तो आप बाद में भी नींबू डाल सकते हैं। तो ये खट्टी चीज़ डालना ज़रूरी है। अगर आपके पास अमचूर पाउडर है तो आप अमचूर पाउडर डाल सकते हैं। तो इस तरीके से हमें इसको बनाना है। तो यहाँ पे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमारा जो भरता है ये रेडी हो जाएगा। बाकी इसमें और कोई बहुत सारी चीज़ें नहीं पड़ती हैं। अगर आपको पसंद हो तो आप इसके अंदर कटे हुए कुछ प्याज डाल सकती हैं, कटा हुआ जो है कुछ टमाटर को मैश करके डाल सकती है। पर हमारे यहाँ ऐसे ही खाया जाता है तो हम ऐसे ही सिंपल तरीके से बनाते हैं। इसको एक सर्व कर लेते हैं एक बाउल में और बहुत इजी होता है और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। और ये दाल चावल के साथ खाया जाता है, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो उम्मीद करती हूँ कि ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर आपको नहीं जानकारी हो कि ये रेसिपी को हमको दिवाली के दिन खाना चाहिए, अपने परिवार को खिलाना चाहिए, तो आप बनाइए, खिलाइए और खाइए। और जो है जो हमारे घर के बड़े बुजुर्ग लोग परंपरा करते हैं उसको भी आप निभाइए। तो उम्मीद करती हूँ कि ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी और आप ज़रूर इसको एक बार ट्राई करेंगे और मुझे कमेंट करके बताना बिल्कुल नहीं भूलिएगा कि आपको कैसा लगा ये। तो चलिए मिलती हूँ फिर मैं अपनी एक अगली रेसिपी के साथ। तब तक आप अपना बहुत सारा ध्यान रखें। हैप्पी दिवाली इन एडवांस आप सभी को।